सोनू गरीब परिवार में जन्मा ऐसा बालक था जिसके माता पिता मजदूरी करके पेट पालते थे। जब माता पिता काम पर जाते तो वह उन्हीं निर्माणाधीन इमारतों के पास खेलता रहता था। उसके पास उसी के जैसे अन्य बच्चे भी शामिल हो जाते थे। एक बार की बात है, काफ़ी दिन से एक बड़ी इमारत का काम चल रहा था। वहाँ रोज मजदूरों के छोटे छोटे बच्चे एक दूसरे की शर्ट पकड़कर रेल रेल का खेल खेलते थे। रोज कोई बच्चा इंजन बनता और बाकी बच्चे डिब्बे बनते थे। इंजन और डिब्बे वाले बच्चे रोज बदल जाते, पर केवल चड्डी पहना एक छोटा बच्चा हाथ में रखा कपड़ा घुमाते हुए रोज गार्ड बनता था। एक दिन एक शख्स ने पूछ लिया। उसने गार्ड बनने वाले बच्चे को पास बुलाकर पूछा, तुम रोज गार्ड बनते हो? तुम्हें कभी इंजन, कभी डिब्बा बनने की इच्छा नहीं होती? इस पर वो बच्चा बोला, बाबूजी, मेरे पास पहनने के लिए कोई शर्ट नहीं है तो मेरे पीछे वाले बच्चे मुझे कैसे पकड़ेंगे और मेरे पीछे कौन खड़ा रहेगा? इसीलिए मैं रोज गार्ड बनकर ही खेल में हिस्सा लेता हूँ। बच्चे की यह बात हमें जीवन का यह सबक सिखाती है कि जीवन कभी भी परिपूर्ण नहीं होता, उसमें कोई ना कोई कमी ज़रूर रहेगी, लेकिन हमें हर हालात का सामना खुशी खुशी करना चाहिए। वह बच्चा माँ बाप से गुस्सा होकर रोते हुए बैठ सकता था, लेकिन ऐसा ना करते हुए उसने परिस्थितियों का समाधान ढूंढा।